हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका चवी किचन में आज मैं आलू का एकतम चटपटा और नया नास्ता बनाने जा रही हूँ यदि कुछ हटके चटपटा खाने का मन हूँ तो ये नास्ता बना सकते हैं और मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं चलिए बिना देर किये बनाना शुरू करते हैं यहां मैं धो करके 5-6 आलू ले लिए हैं और इसको आप बॉयल कर लेंगे आलू बॉयल हो रहा है जब तक आगे की तयारी कर लेते हैं एक बड़ा बरतन में 2 कप मैदा ले लिए हैं एनास्ता आटा से भी बना सकते हैं आटा से भी बहुत चटपटा नास्ता बनके तयार होता है अब एक छोटा चमाच अजवाइन डाल लेंगे हाथों से क्रस्ट करके और श्राद के अनुसा नमक डाल लेंगे और बारिक कटा हुआ कड़ी पता डाल लेंगे इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है नास्ता में आपक अब सबको अच्छे से मैक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आँठा लगा लेंगे आठा न जयादा टाइट बुनना है और ना जयादा गिला गुदना है शौप्ट आठा लगा के तयार करना है और एक बात का ध्यान रखेगा अच्छे से मसल मसल करके आटा लगाना है, तो लिजिए फ्रेंड, मैं आटा लगा करके तयार कर ली, अब किचन टाविल से ढगतेंगे, तक उपर का लेयर सुखे नहीं, गर्मी के दिन रहने से गिला कपड़ा से ढग सकते हैं, अभी ठंडी के दिन है, तो मैं सुखा कपड़ा से ही ढग रही हूँ, आलो बॉयल हो गया है, मैं मैं इस करके ले ली हूँ, अब कड़ा ही गरम कर लेंगे, और एक बड़ा चम्मस तेल डालेंगे, तेल गरम हो जाने से एक छोटी चम्मस जीरा डालेंगे, और जीरा को हलका पका लेंगे, अब अदरख डालेंगे, यहा मैं एक इंच अदरख को क्रस करके ले ली हूँ और आधा मिनाट पका लेंगे और दो बारी कटी हुई हरी मिर्च डाल लेंगे और हरी मिर्च को भी तेल में मिक्स कर लेंगे अब मसाले डाल लेंगे आधा छोटा चमाच हल्दी पाउडर आधा छोटा चमाच धनिया पाउडर आधा छोटा चमाच जीरा पाउडर आधा छोटा चमाच लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चमाच कास्मेरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए हैं आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और शारे मसाले को तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जले नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएं मसाले को लगभग 2-3 मिना भून लेंगे आप देख चकते हैं मसाले से तेला लग होने लगा है अब डाल लेंगे मैसा हुआ आलू साथ में डाल लेंगे साथ के अनुषा नमक और आलू को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मेडियम टू लो रखेंगे तो लीजिए फ्रेंड्स आलो का बहुत ही टेस्टी और चटपटा अस्टपिंग रेडी हो गया अब बारी कटा हुआ धनिया डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे और गैस आप कर देंगे एक बावल में एक चमस मैदा लेंगे और थोड़ा थोड़ा पाने डाल करके गोल बना लेंगे आप देख सकते हैं इस तरह का खोल बना के तयार करना है अब इसे साइड में रख देंगे आटा को एक बार अच्छे से मसल लेंगे हाथों में हलका तेल लगा करके चिकना कर लेंगे और आटा को अच्छे से मसल लेंगे और अब दो भाग में कर लेंगे और रोल कर लेंगे और छोटा छोटा एक बराबर लोई तोड लेंगे जैसा पूरी के लिए लोई बनाते हैं वैसा ही लोई तोड़ लेंगे लोई को कपड़ा से ढख देंगे ताकि सुखे नहीं अब एक लोई लेंगे और गोला कर लेंगे, थोड़ा सा मेयदा डस्ट करेंगे और अंडा कार शेफ में बैल लेंगे और ना ज्यादा मोटा बेलना है और ना ज्यादा पतला जैसा रोटी बनाते हैं उससे हलका पतला बेल लेना है और अब काटा वाला चमच लेंगे और बीचो बीच से डिजाइन बना लेंगे चमच को हलका प्रेस करते जाएंगे और डिजाइन बनाते जाएंगे आप अपने पसंद से कोई भी डिजाइन बना सकते हैं चमच को इस तरह से प्रेस करते जाएंगे देखो धी डिजाइन बनते जाएगा इसी तरह पूरे में डिजाइन बना लेंगे और डिजाइन बनाने का एक और रीजन है वो मैं आगे बताऊंगी पूरे में डिजाइन बना लियें अब इसे पलट लेंगे ताकि नास्ता में डिजाइन उपर आ सके आधा पोर्शन छोड़ दिये थे उसके सेंटर में एक से डेड़ी चमच फिलिंग रखेंगे और मैदा का घूल चारोतरफ लगा लेंगे चारोतरफ अच्छे से मैदा का घूल लगा लेजे ताकि फिलिंग निकले नहीं है और एक किनारे से उठाएंगे और दूसरे किनारे में अच्छे से चिपका लेजे और उपर से हलका दबा देंगे ताकि फळैट हो जाए रोल करते जाएंगे और किनारे किनारे से भी दबा देंगे मैदा का घूल लगाए हैं तो अच्छे से चिपक जाएगा इस तरuh से दबा देंगे ये युणिक डिजाइन बन के तयार हूगया तो मैं नया डिजाइन का पेटीस बना रही थी आलू पेटीस ये खाने में पहुत ही टेस्टी और चटपटा लगता है और इसी तरह सारा पेटिस बना लेंगे आप एक बार जरूर ट्राइ किजिएगा आपको भी पहुत पसंद आएगी और बनाना भी इजी है आप इसे मेहमानों को भी सरो कर सकते हैं ये पहुत ही चटपटा और गरम कर लिए हैं और तेल मेडियम गरम किजिएगा और एकी करके पेटिस डालते जाएंगे जितना पैन में आ सकता है गैस का फ्लेम मेडियम टू लो रखेंगे हाई प्लेम पे तलने से क्या होगा कि ये अंदर तक अच्छे से नहीं पकेगा जैसे समोसा तलते हैं वैसे ही इसको भी मेडियम टू लो फ्लेम पे धीरे धीरे तल लीजिए और नीचे का साइड जैसे ही पक जाएगा एकी करके पलट लेंगे इसी तरह अलटते पलटते हुए लाइट गोल्डेन कलर होने तक और क्रिस्पी होने तक तल लेंगे आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच् होग wonder59 provided बनाने का रीजन है ये नासता तो अच्छा दिखता ही है लेकिन वीजाइन बनाने से ज़ाधा क्रिस्पी बनता है क्यूंकि इसमें छुटे-छुटेोण हो गय है तो सारे परतें अंदर तक अच्छे से पक जाते हैं और इनास्ता ज्यादा क्रिस्पी बनता है इसी तरह सारे पेटिस दल लेंगे तो लेजिए फ्रेंड्स आलो पेटिस बनके तयार हो गई इसे मैं टोमेटो कैचप के साथ सरू कर रही हूँ इसका क्रिस्प मैं दिखाती हूँ आप आवाज से समझ सकते हैं यह कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर किजिएगा साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजे ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफीकेशन आपको मिल सके